मैं आज आपको लेके जा रहा हूँ एक बहुत इंट्रस्टिंग सफर पर मैं आपकी मुलाकाथ यह पहले सारा इलाका जो है वो डैनसोर्स का ही हुआ करता है यह जगह थी जहां पे वो रहा करते थे वो जानवर डैनसोर्स यह देखें इस तरह की हड़ी होती है यह चोटी हड़ी है यह भी डैनसोर की हड़ी है यह आपको क्या लगता है कौन सी हड़ी आओंगी कौन से जानवर की होंगी शायद यह बर्ष उसकी डैनसोर की भी हो सकती सोचें अगर यह सच में इस टाइम मुझूद होते और मैं इस तरह फिर रहा होता क्या यह मुझे जिन्दा जाने देते यह जगह है जहां पर डैनसौर रहा करते थे असलाल कम दोस्तों मुझे अमीद है आप सब खेरियत से होंगे मैं भी ठीक हूँ और इस टाइम में मुझूद हूँ चकवाल का एक छोटा सा गाउं है जाटला जस्वाल के नाम से और मैं आज आपको लेके जा रहा हूं एक बहुत इंट्रस्टिंग सफर पर मैं आपकी मुल मुलगात को जानवर आगिया आज आपकी मुलगात मैं कराने जा रहा हूं ऐसे जानवरों से या यह समझने के ऐसी एक स्पेशिस से जो खतम हो चुकी दुनिया के अंदर जिने हम लोग डाइनसोर्स के नाम से जानते हैं उनकी वैली जहां पर रहा करते थे चकवाल में जो सारी मंदर कशी करूंगा आपको और दिखाऊंगा कि महां पर जो हैं वो जानवर किस तर आपनी जिन्दगी गुजारा करते थे और वो कैसा दिखता है वो इलाका यह पार्ड भी यह इलाका भी उसी का एक हिस्सा है और यह पहले सब समंदर हुआ करता था लेकिन अब जो ह पहले समंदर ने अपना रुख बदलना शुरूर किया था और अब यह जगा पहले यह समंदर के अंदर ही हुआ करती थी और यहां पर कुछ जो पहाड़ पहाड़ी सिलसले थे वहां पर डैनासोर्स हुआ करते थे उनके फॉसेल उनकी निशानियां मिली है आईए आपको यहां डैनासोर वैली और इस जगह पर मैं पहुंच गया हूं जहां पर डैनासोर्स के फॉसल्स मिले थे चकवाल में जिस जगह से वह मिले थे उस जगह पहुंच गये और वो जगह मेरे साथ एंकल आये जो इनका इधरी गाउंस की तालुक है बनमीर खातून से चलके यह में दिखाएंगे के वह कहां से खुदाई की थी और कहां से मिले देखें कि यहां पर मैं आपको दिखाता हूं यह जगह थी जहां पर वह रहा करते थे वह जानवर डैनासोर्स आप सोच सकते हैं कि इन पहाड़ों के अंदर अच्छा लोग कुछ करेंगे हमें कुछ खुदाई करके कुछ मिल जा है कि इस तरह का कुछ रास्ता है कि यह पहुंच गया है यह यह कुछ लगड़ी लगड़ी है अच्छा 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 इसके निकला यह भार खुद ही आगया था नहीं यह अधर आपना खौद के निकला अच्छा इसके अंदर तो अभी बहुत कुछ दबाबा होगा अच्छा अभी सब्सक्राइवींडैरा जोड़ा अच्छा अच्छा यह ञाँ पर बता सब्सक्राइब तो आपको भी दिखा आई आए क्या है है इसकेlica की शौंग अच्छा इसके rib यह निकल सकती हैं इसे खालोटでも ato एक भूभ आपके डेइक घंते हो में गातो यह जुआ कुछ यहां पर खो देंगे तो बहुत कुछ मिलेगा यह अभी निकल ने रही है मेरे पाप कोई आले भी नहीं है ऐसे कि मैं इसको निकाल सकूँ लेकिन इस तरह के फॉसल्स हैं जो पत्थर के बन चुके हैं अच्छा यह है कुछ ओ नोच है यह अगर आपको नजर आ रहा है यह डैनोसॐ की को है यह costume है वैसे सर मैं अपको दीखातने हम हाँ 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 जरूर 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 से यह देखने मुझे मुझे एक चोटी सीड़ी मिली है विलकुल यह भू बहुत भाव्त रिच है इस मामले में मैं इस वक्त मुझूद हूँ चकवाल के एक छोटे से गाओं बन अमीर खातून के पास बिलकुल ये गाओं से बार एक जगा है जहां पे डाइनासोर्स के फॉसिल बेशुमार तादाद में मिले हैं इन में जातर फॉसिल पौदे खाने वाले बिना सींग के जानवर्स के हैं इनकी बाकियात पंजाब में चकवाल, जहलम के इजला और सिंध में दादू के मुकाम पर मिली हैं सबसे पहला फॉसिल पाकिस्तान में बलुजिस्तान की लागे बारफान से 2000 में दर्याफ्त हुआ ये फॉसिल अब तक लावा, चेंजी, कलर कहार और ढोग बन अमीर हैं जिनकी तारिख 1000 साल से लेकर धाई करोड साल तक हो सकती है पंजाब युनिवस्ट्री के स्टुडेंट्स कुछ आए में यहां पर और उनको कुछ हड़ियां मिली है डाइनसौर्स की यह तो अभी नहीं पता चलेगा कि किस चीज की हड़ियां है यह तो यहां पर आपक यह किसी जए मैमल की लग रिए मैमल में से जैड यह वर उसकी लाइनसौर की भी होसकती है ठीक है तुप बहुत ज्यादार स्काल्ट भी मिल रही है उनकी अच्या चोटे जांड और उनकी भी मिल रही है तो यह अध्री जी बदा रहे है कि यह एग ऑन और यह अभी और यह लीख ज़ादा बॉंड तो चुके आम अच्छा दिखाएना तरह कौन सी बॉंड है जाए यह यह डी है यह डिये यह बॉंड मिली देखें यह कुछ पता है कि किस जानवर की है यह कोई अंदाजा अभी यह इस वकत नहीं लगाया जा सकता यह कुछ छोटा जानवर लग तो यहां पर रिसर्च के पर लेकर आएं तो उनसे पूछते हैं कि वह क्या रिसर्च कर रहे हैं और यहां से अब तक क्या मिल चुका है अब तक यहां पर हम जो पराने जमाने के जब इंसान की पेदाय से पहले के तो अंगूलेट फॉसल्स होते हैं वहां जो सुम्दार मैमल जिसे हम कहते हैं उनके फॉसल्स हम सर्च कर रहे हैं आच्छा तो मैंने भी इस पेना जो पाकिस्तान यह जो पाकिस्तान की इसका यह वाहिद हैं दुनिया में जिनमें कांटिजनस रेकट मिलता है हुआ हुआ हिए यह बोंज नसर आ रही हैं जमीन थर ये बोंज हैं यह बोंजे और दो हैं यह बड़ी तादाद में मतलब जानवर यहाँ पे थे और बने भी इतने तादाद में हमें बोंज चूल सोचें अगर यह सच में इस टाइम मोजूद होते और मैं इस तरह फिर रहा होता क्या यह मुझे जिन्दा जाने देते नहीं ना बस आपको दिखाने के लिए इस जगा पर मैं पहुंचा और बहुत सारी मैंने यहां पर दरियाफ्त की हैं और खुद भी वो हड़ियां ढूंड के निकाली जो के डैनसौर्स की यहां पर मुखतलिफ एकसाम के जानवरों की यहां पर दफन थी और यह देख सकते है कि मैं इस तरह से घुम रहा हूं शायद आज से करोड़ों साल पहले इस तरह शायद ना घुम पाता अगर घुमता तो मैं इनका शिकार हो चुका होता और डैनसौर्स की जो मौत है वो कहते हैं कि एक शहाब साकिप के गिरने की वज़ा से एक आफ़त आई थी दुनिया में जिसकी वैसे ये जो है डैनसौर्स खतम हो गए थे और उसके बाद से दुबारा से दुनिया का एक तरीके से जनम हुआ था ये कहते हैं बहुत खुबसूरत जगह है और मैं इस जगह पर इसलिए आपको लेकर आया ताकि आप भी उस जगह को उसी तरह से फील कर सकें जैसा कि अभी मैं फील कर रहा हूँ मुझे ऐसा लग रहा है कि अभी कहीं से डैनसौर आएगा और मुझे पकड़ लेगा आके तो इंजॉय करें वीडियो को आगे चलते हैं वीडियो में आशिक साप ये बताई ये क्झा आपने खुद देखे विडियों की बड़ी डियों कैसी को यहां से लिखी गए। यह जबला लेका पारा रहा है कि रखिवा जबला था यह को अँभ़ राले सब्सक्राइब करते होंगे और करोड़ों साल पहले यहां पर डैनसोर्स जोना मुझूद थे और आप देख सकते हैं यह वह जगह हैं जहां पर डैनसोर्स घुमा करते थे खुली अजादी के साथ और यह डैनसोर्स वेली जो है मैं इसलिए कर रहा हूं क्योंकि यहां पर दुनिया में सबसे ज्यादा हमें जो है फॉसल मिले हैं पाकिस्तान से और जिसमें बहुत रिच ह जगह है इस हवाले से आप जहां पर हाट डालेंगे आपको कोई ना कोई हड्डी मिल जाएगी किसी जानवर की अभी मुझे कुछ दाद भी मिलें और कुछ और हड्डी भी मिली हैं बहुत ज्यादा तादाद में हैं तो उमीद है यह वीडियो आज की आपको जरूर करें और अगर पेश पहें तो पेश को लाइक कर लें फॉलो कर लें तो अगली वीडियो तक के लिए तब तक के लिए अलाहाफ़ेज आप